नमस्कार, NewsClick की Daily राउंडअप में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं एक बार हेडलाइंस पर। Supreme Court में लखीमपुर हत्याकांड की सुनवाई, कोर्ट ने सरकार को लगाई फटकार। चंपारण से बनारस पहुँची सत्याग्रह यात्रा, पंचायत में बोले Prashant Bhushan, किसानों की सुनामी में बह जाएगी भाजपा। यूपी चुनाव में कांग्रेस ने 40 प्रतिशत टिकट महिलाओं को देने का किया ऐलान। Uttrakhand में बारिश का कहर जारी, अब तक 40 की मौत, 9 लापता। कोरोना अपडेट में देश में 24 घंटों में 14,000 से ज़्यादा नए मामले, लगभग 190 मरीजों की मौत। आइए नज़र डालते हैं इन खबरों पर एक बार विस्तार से। लखीमपुर खीरी हिंसा मामले को लेकर आज Supreme Court में सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान Supreme Court ने उत्तर प्रदेश की सरकार को फटकार भी लगाई। नाराजगी जताते हुए Supreme Court ने यह कहा कि यूपी सरकार स्टेटस रिपोर्ट दाखिल करने में देरी की। Supreme Court के चीफ जस्टिस रमन्ना की बेंच ने कहा कि हमें कल रात एक बजे तक स्टेटस रिपोर्ट का इंतजार रहा, लेकिन हमें रिपोर्ट अभी मिली है। उन्होंने अपने पुराने आदेश का जिक्र करते हुए कहा कि हमने पिछली सुनवाई के दौरान साफ कहा था कि कम से कम एक दिन पहले हमें स्टेटस रिपोर्ट मिल जाए। सुनवाई के दौरान सीजेआई ने यूपी सरकार की ओर से पेश वकील से कई सवाल भी पूछे। राज्य सरकार की ओर से पेश हुए वकील हरीश साल्वे ने बंद लिफाफे में यह रिपोर्ट दाखिल की है। सरकार की तरफ से पेश हुए वकील ने कोर्ट से सुनवाई शुक्रवार तक टालने को कहा, मगर कोर्ट ने इसे खारिज करते हुए कहा कि सुनवाई आज ही की जाएगी। कोर्ट ने हिंसा में हुई गिरफ्तारियों पर सवाल करते हुए यह भी पूछा कि जो लोग न्यायिक हिरासत में हैं, कहीं ऐसा तो नहीं कि पुलिस उनकी कस्टडी पर जोर ही नहीं दे रही है। कोर्ट ने कहा कि पुलिस गवाहों को सुरक्षा दे। इस मामले की अगली सुनवाई 26 अक्टूबर को की जाएगी। बिहार के चंपारण से शुरू हुई किसानों की सत्याग्रह यात्रा मंगलवार को बनारस पहुँच गई। करीब 350 किलोमीटर लंबे सफर के बावजूद किसानों के हौसले काफी मजबूत नजर आए। उत्तर प्रदेश की वाराणसी जिले के चौबेपुर कस्बे में पदयात्रा पहुँची तो किसानों के बुलंद हौसलों ने यह बता दिया कि यह लड़ाई तब तक जारी रहेगी जब तक मोदी सरकार तीन कृषि कानूनों को वापस नहीं करेगी। पदयात्रा में शामिल किसानों का हौसला बढ़ाने पहुँचे देश के जाने माने अधिवक्ता Prashant Bhushan ने कहा कि किसानों की सुनामी में भाजपा बह जाएगी। किसानों की हुंकार बता रही है कि मोदी योगी सरकार को अपना अहंकार तोड़ना होगा। अगर तीन कृषि कानून लागू हुए हैं और उन्हें वापस नहीं किया गया तो देश की जो मंडियां हैं वो अंबानी और अदानी को चली जाएँगी और किसान अपनी ज़मीन पर गुलामों की तरह खेती करने के लिए विवश होगा। गरीबों को मुफ्त में सस्ता अनाज भी नहीं मिल पाएगा। उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस ने 40 प्रतिशत टिकट महिलाओं को देने की घोषणा की है। पार्टी के महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने कहा है कि प्रदेश में आवाज़ उठाने वालों को कुचला जा रहा है। उन्होंने कहा कि यहाँ मारने और कुचलने की राजनीति जो है वो बहुत ज़ोरों से हो रही है। महिला अधिकारों के लिए सक्रिय रहने वाले जन संगठनों ने कांग्रेस के इस फैसले का स्वागत किया है, लेकिन जब कांग्रेस की सरकार भी थी, उनका कहना है कि यह महिला आरक्षण बिल को पास नहीं किया गया था।
कांग्रेस की प्रदेश प्रभारी प्रियंका ने लखनऊ में एक प्रेस वार्ता में कहा कि अगर देश को विकास की ओर ले जाना है तो महिलाओं को आगे लाना होगा। उन्होंने कहा कि महिलाएँ सेवाभाव से देश की तस्वीर बदल सकती हैं। प्रेस से बात करते हुए प्रियंका गांधी ने कहा कि 40 प्रतिशत टिकट देने का फैसला सोच समझ कर लिया गया है। यह एक ऐतिहासिक फैसला है और यह फैसला अभी महिलाओं के हक में लिया गया है। उत्तर प्रदेश में कांग्रेस की कमान अपने हाथों में थामने वाली प्रियंका का कहना है कि उनकी पार्टी पूरी क्षमता के साथ सरकार से सड़क पर मुकाबला कर रही है। उन्होंने कहा, मैं उन लोगों के लिए लड़ रही हूँ जो कि अपनी आवाज़ नहीं उठा पा रहे हैं। प्रियंका ने कहा कि आज प्रदेश में नफरत का बोलबाला है, आवाज़ उठाने वालों को कुचला जा रहा है। आज प्रदेश में हर तरफ मारने और कुचलने की राजनीति हो रही है। हमारी चौथी खबर Uttrakhand से है। देश के ज़्यादातर हिस्सों में 16 अक्टूबर से हो रही भारी बारिश का कहर Uttrakhand में अभी तक देखने को मिल रहा है। पहाड़ी राज्य में अब तक 40 से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि 9 लोग अभी भी लापता हैं। नैनीताल जिले के इलाके में बारिश की वजह से काफ़ी पानी भरा हुआ है। रामनगर के कोसी बांध में पानी आम स्तर से काफ़ी ऊपर बह रहा है, जिसकी वजह से आसपास के इलाकों में काफ़ी तबाही देखने को मिली है। इस दौरान हुए भूस्खलन से घटनाओं में 40 लोगों की मौत हो चुकी है। नैनीताल जिले में ही 25 लोगों की मौत हुई है। मरने वालों में 14 उत्तर प्रदेश और बिहार के मजदूर शामिल हैं। नैनीताल जिले के रामगढ़ ब्लॉक में नौ मजदूर घर में ही जिंदा दफन हो गए, जबकि झातिया गाँव में ही एक मकान मलबे में दबने से दंपत्ति की मौत हो गई है, जबकि उनका बेटा अभी भी लापता है। दोशा पानी में पाँच मजदूरों की दीवार के नीचे दबने से मौत हो चुकी है। बारिश की वजह से उपजे हालात से निपटने के लिए सीएम पुष्कर सिंह धामी ने आपदा की वजह से जान गंवाने वालों के आश्रितों को चार चार लाख रुपए मुआवजे देने की घोषणा भी की है। मंगलवार सुबह सचिवालय में आपदा कंट्रोल रूम का मुआयना कर आपदा की स्थिति की जानकारी ली। बारिश से हालात इतने खराब हो गए हैं कि नैनीताल में नैनी झील का पानी मॉल रोड तक आ गया है। हालाँकि काफ़ी इलाकों में 20 अक्टूबर की सुबह से बारिश रुकी हुई है, मगर बादल अभी भी बने हुए हैं। NewsClick आपको इस पर और जानकारी देता रहेगा। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज बुधवार 20 अक्टूबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में 24 घंटों में कोरोना के 14,000 नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से बीते दिन में 190 मरीजों की मौत भी हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित करीब 19,400 मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में 5,020 मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना संक्रमण के मामलों की संख्या बढ़कर करीब तीन करोड़ चालीस लाख हो गई है, जिनमें से अब तक चार लाख पचास हजार से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित तीन करोड़ चौंतीस लाख से ज़्यादा मरीजों को ठीक किया जा चुका है और एक्टिव मामलों की संख्या घटकर करीब एक लाख सत्तर हजार हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक करीब निन्यानवे करोड़ बारह लाख डोज दी जा चुकी है, जिनमें से इकतालीस लाख से ज़्यादा वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है।
Newsclick की Daily राउंडअप में बस इतना ही। इन सभी खबरों को और विस्तार में जानने के लिए आप जा सकते हैं Newsclick की वेबसाइट पर। हमें फॉलो कीजिए ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम पर और सब्सक्राइब कीजिए यूट्यूब पर। और साथ ही साथ देखिए हमारी Newsclick की हिंदी वेबसाइट www.hindi.newsclick.in। देखते रहिए Newsclick. धन्यवाद।